देसी सीजनिंग चैनल को सब्सक्राइब करें बिल आइकन को प्रेस करें एलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं कुकिंग चैनल देसी सीजनिंग आज हम एक बहुती हेल्डी डिश बनाने जा रहे हैं स्प्राउट्स की सब्जी यह महाराष्ट्र डिजन में बहुती फेमस है और महाराष्ट्रा में इसे मटकी भी कहा जाता है तो आज हम इसे महाराष्ट्रियन तरीके से ही बनाएंगे तो चलिए इसके इंग्रेडिन्स जो है देख लेते हैं इसके लिए मैंने लिया है 250 ग्राउट छे ग्रीन चिलीज एक लार्ज टमेटो का पेस्ट कुछ धनिया के पत्ते गार्निश करने के लिए एक लार्ज अनियन चॉप्ट एक इंट जिंजर दस बारा गार्लिक के पोड्स नमक्स वादानुसार इसमें अमने कुछ मसाले लिये यह एक टीस्पून टमर्इक पॉर्डर एक टीस्पूझ कॉरियन्डर पॉडर एक टीस्पूम क्यूमिन पॉडर एक टेबल स्बूं कश्मीरी रेडचिória पॉाडर और यह जो स्पाइस है यह बहती आपको इजी नहीं मिल जाएगा, तो सबसे पहले ये अनियर, ये जिंजर गालिक और ये ग्रीन चिली इसको एक साथ पेस्ट करेंगे, ये दा हमारा अनियर का मिक्स पेस्ट तो चिली बनाना स्टाट करते हैं मट्की की सबसुर इसे पहले गया स्वाम करेंगे, इसे पैन को गरम करेंगे, पैन गरम हो चुगा, इसमें 2 तेपीस्पूम deixarे अवाटा है, यह आयल कर चुगा है , अब मैं इसमें यह mix onion paste हमने तैयार किया था मिलाइन और इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक है गार्लिक का फंजन समेल होता है वो बिलकुल अच्छी तरह से चला जाए यह मसाला जो है पाच मिलट से मैंने फ्राइ किया है नॉर्मल यानि की मीडियम फ्लेम में अब मैं इसमें यह तमाम मसाले मिलाऊंगी अच्छी से मिला लीजे और इसे लो फ्लेम में एक न तक फ्राइ करेंगे यह मसाला फ्राइ हो चुका है अब मैं इसमें टमाइटर प्यूरी मिलाऊंगी और इसे तब तक फ्राइ करेंगे जब तक मसाले से आयल रिल्लीज करने लगे इस मसाले को high flame में ही fry कीजिए और बीज मिज में चलाते रहे जी यह मसाला fry हो चुका है मैंने इसे चार मिनट तक fry किया है हाई हीट में आप इसमें यह sport यानि के मटकी को यिशाल देंगे नमक मिलाएंगे स्वादनूसार और इसे 10 मिनट के लिए अच्छे से फ्राइ करेंगे नॉर्मल फ्लेम में ये मटकी जो है लास्ट 7 मिनट से फ्राइ हो चुका है नॉर्मल फ्लेम में अब इसे हम फ्रेशा कुकर में शिफ्ट करेंगे यह मटकी यानि की स्प्राउट्स को हमने दूकर में ट्रांसफर कर दिया है अब मैं इसमें पानी मिलाऊंगी पानी थोड़ा से जाधा होना चाहिए यह अच्छे से बॉइल होगा ग्या सॉन कर लेते हैं इसे अच्छे से चला लीजिए अब इसे बिल्कुल लो फ्लेम में च दीन हो 4 सीटी आने तक पकाना है चार विसल्स पर चुका है अब हमें इसके स्टीम में ही इसे पकान है इसका स्टीम को मत निकाले पहा चाहिए पले इस के खुष्बु बहुत ही अच्छी आरही है इसा लास्टाइम थेक्र लेकाश्ट तरह टेस्ट कर लेते हैं, हुम्, यह बहुत ही टेस्टी बनाए है, इसके सारे जो टेस्टाली धाल्यों मट्की में लेशा कॉंशिट, और आप चली इसे गांडिश करते हैं, इसे इसी तरह से सफ़ कीजिए धनिया और अनियन के साथ आप इसे रोटी या चावल के साथ आप अपने घर में जरूर ट्राइब कीजिए अगर आपको आज का हमारा यह रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप हमें लाइक कीजिए शेय कीजिए कमेंट दीजिए और हमारे चैन झाल झाल